डियर स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने इंटीजर्स और कैरेक्टर्स को फाइल के अंदर लिखना सीखा और एक से ज़्यादा भी कैरेक्टर और इंटीजर लिखने सीखे, अपेंड मोड में भी सीखे और राइटिंग मोड में भी सीखे और उन्हें पढ़ना भी सीखा। अब जो नया टॉपिक आ जाएगा, पिछले वीडियो को देखने के लिए तो आप आई बटन प्रेस करें और जो है उसे देखें। उसको देखने के बाद आज का वीडियो और आसान लगने लगेगा। अब बात करते हैं आज के टॉपिक्स की, तो आज हमारा रहेगा रिकॉर्ड। रिकॉर्ड का मतलब रहता है कि record is a collection of data. Data may be of different type. मैंने कहा ना कि जब मैंने स्ट्रक्चर पढ़ाया तो उसमें बताया था a collection of heterogeneous data items is known as structure. तो ऐसे यहाँ पे भी अगर डिफरेंट डेटा आइटम्स, जैसे एक स्टूडेंट का डेटा लिख के आना है मुझे फाइल के अंदर, तो उसका roll number, name, father's name, address, phone number, इस तरह की चीजें लिखनी होंगी। तो वो सारी की सारी चीजें integer, float, character, even strings भी होंगी, डबल भी होंगी। जितनी तरह की चीजें लिखेंगे तो आप डिसिमिलर डेटा आइटम्स ये बन गए और इन सब का कलेक्शन एक रिकॉर्ड बन गया। तो पूरे रिकॉर्ड को कैसे लिखा जाता है आज सिखाऊंगा। अच्छा, रिकॉर्ड्स को लिखने के लिए देखो get S, get C, put C, हमने फंक्शन यूज करे करेक्टर के लिए। Get W, put W use किए हमने इंटीजर लिखने के लिए और पढ़ने के लिए। ऐसी आज बात जो करेंगे वो करेंगे print F, print F and F scan F. तो इसके सिंटैक्स में और प्रिंट एफ के सिंटैक्स में या स्कैन एफ के सिंटैक्स में और एफ स्कैन एफ के सिंटैक्स में जो फर्क होता है वही है जो फाइल में लिखवाता है। भाई प्रिंट एफ के थ्रू आप स्क्रीन पे छापते हैं और हम आज फाइल की बात करें तो एफ प्रिंट एफ हो गया। इस कीबोर्ड से जब हम गेट करते हैं तो स्कैन एफ लगाते हैं। आज हम एफ स्कैन एफ की बात कर रहे हैं जो कि हमें फाइल से रीड करना है, ठीक है। तो आज के हमारे जो टॉपिक्स होंगे वो क्या होंगे, राइटिंग ए रिकॉर्ड, ये आपको बोर्ड पे दिख रहा है, writing a record into the file in writing mode and reading a record from the file, और फिर राइटिंग मल्टीपल रिकॉर्ड्स और रीडिंग मल्टीपल रिकॉर्ड्स। इवन ये सब काम मैं read, writing and reading mode में करूंगा। आप अपेंड मोड में भी करना चाहें तो इसे कर सकते हैं, बस आपको आर की जगह ए या डब्ल्यू की जगह ए करना होता है, ठीक है। आता हूं मैं प्रोग्राम पे। तो देखो अब आपके सामने एक प्रोग्राम दिख रहा है जिसमें integer roll number marks float में और नेम करेक्टर में लिया गया है। एन को 10 करेक्टर्स का रखा है, 10 करेक्टर मतलब एक स्ट्रिंग, ठीक है। इनको कैसे लिखेंगे जरा देखते हैं। और सबसे पहले तो फाइल को राइटिंग मोड में खोलेंगे आप, उसके बाद यूजर से ये तीनों चीजें हालांकि इनपुट भी करा सकते हैं और इनिशियलाइज भी कर सकते हैं। इनिशियलाइज लेकिन एक रिकॉर्ड तक तो कर लेंगे, जब ज्यादा की बात होगी तो आप इनिशियलाइज नहीं बल्कि यूजर से इनपुट कराएंगे। तो देखो इनपुट कराने में मैंने प्रिंटफ और स्कैनएफ लगाए, इसमें मुझे कुछ नहीं बताना, ये सब आपको आता है। अब एफ प्रिंटफ जो लाइन है बस इसी को अलग कर देते हैं और इसी को मुझे समझाना होगा।
प्रिंटफ के सिंटैक्स में दो चीजें आती थी, एक तो कंट्रोल strings और एक आता था उनके लिए लिखा गया वेरिएबल का नेम। वेरिएबल का जो नेम होता था वो कंट्रोल strings की जगह पे जाके चिपक जाता था। यानी कि अगर मैंने परसेंटेज डी और कॉमा लगा के डबल कोट्स में परसेंटेज डी और कॉमा लगा के मैंने ए लिखा तो ए की वैल्यू परसेंटेज डी की जगह जाके सेट हो जाती थी। लेकिन स्क्रीन पे अब बात आएगी कि फाइल में जाके, तो स्क्रीन तो आपकी एक ही होती थी, लेकिन आज बात करेंगे फाइल तो कितनी सारी भी हो सकती है, तो उनमें से किसी एक पार्टिकुलर फाइल, फाइल पे लिख के आना है। इस वजह से हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा, इसको ये बताना होगा कि इस फाइल में जाके लिखना है। तो हमारे उन आर्ग्यूमेंट्स में दो के बजाय यहाँ पे तीन आर्ग्यूमेंट आएंगे। पहला आर्ग्यूमेंट होगा उस फाइल का पॉइंटर जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसमें जाके हमें लिख के आना है, ठीक है। उसके बाद होगा कंट्रोल strings जिनके थ्रू लिखना है। उसके बाद होगा आ, वो वेरिएबल जिसकी वैल्यू को लिख के आना है। ये तीनों की तीनों चीजें कॉमा से सेपरेट होंगी। तो देखो आते हैं यहाँ पे, इसमें देखा एफ मैंने फाइल का पॉइंटर लिखा, जो यहाँ पे फाइल का पॉइंटर जो यहाँ पे रिटर्न हुआ होगा एड्रेस ऑफ फाइल, किसका B I T dot T X का जो एड्रेस रिटर्न होगा वो होगा। तो एफ में एफ आइडेंटिफाई करेगा B I T dot T X T के अंदर मेरे को लिखना है या पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे एफ प्रिंट एफ में मैंने कहा ना तीन चीजें आएंगी, तो पहला देखो आया एफ मतलब एड्रेस ऑफ दैट फाइल, और उसके बाद में परसेंटेज डी एफ एस, मैंने तीन चीजें लिखी, इनका तीन का सीक्वेंस है अपना। पहला इंटीजर लिखा जाएगा, फिर फ्लोट लिखा जाएगा, फिर स्ट्रिंग लिखा जाएगा, और फिर ये देखो मैंने तीनों ये लिखे हैं, तो आर एन इसका सीक्वेंस जो होगा वही इन वेरिएबल्स का होगा। मतलब पहले मैंने डी लिखना है तो डी का मतलब है आर एन, यानी कि इंटीजर का मतलब आर एन, फिर फ्लोट मतलब मार्क्स, फिर स्ट्रिंग मतलब नेम, ऐसे करके ये प्रिंट करके आएगा। और प्रिंट करने के बाद में डेटा इज रिटन, वो सिंपल मैसेज है, उसका कोई ऐसा स्पेशल बात नहीं है। अब इस प्रोग्राम को पहले चला के दिखाते हैं, फिर बात करेंगे। मैंने यहां पे इस यूज देखो आउटपुट पे देख रहे हो तीनों चीजें मांग रहा है। रोल नंबर 12, नेम रीता, मैंने कोई भी नाम लिखा, और फिर उसके बाद में मार्क्स में लिखा 45.5, डेटा इज रिटन, ये फाइल के अंदर जाके लिखा आया। अब इस रिकॉर्ड को जिसको मैं लिख के आया हूं पढ़ना और आना चाहिए, तो कैसे पढ़ेंगे जरा देखते हैं। हालांकि ये फाइल में लिखा होगा, मैं आपको दिखा सकता हूं, बट मैं अभी दिखाना नहीं चाहता, मैं तो चाहता हूं फाइल से पढ़ा जाए, मतलब अपने प्रोग्राम से पढ़ा जाए। तो read a record from the file, बहुत सिंपल प्रोग्राम है, जैसे पहले से पढ़ते आ रहे हैं। वहां पे क्या रखते थे, एफ गेट सी कैरेक्टर पढ़ने के लिए, गेट डब्ल्यू इंटीजर पढ़ने के लिए, यहां होगा एफ स्कैनएफ। एफ स्कैनएफ को कैसे यूज करते हैं, देखो एफ स्कैनएफ के सिंटैक्स में और एफ प्रिंटएफ के सिंटैक्स में जरा सा भी फर्क नहीं होता। तीन आर्ग्यूमेंट होते हैं, वही तीन त, उसी तरह से लिखे जाते हैं, बस वहां फर्क क्या होता है, वेरिएबल का नाम वहां डायरेक्ट होता है, यहां पे वेरिएबल के नाम के साथ एम्परसेंड लगा होता है, मतलब एड्रेस ऑफ। तो जैसे स्कैनएफ में एड्रेस ऑफ लगे होते हैं, यहां भी स्कैनएफ, यहां भी एफ स्कैनएफ में एड्रेस ऑफ लगे होते हैं। तो देखो कैसे, मैंने यहां रखा हुआ है, फाइल ओपन हुई रीडिंग मोड में, उसके बाद एफ स्कैनएफ सीधा देखो, बस एफ स्कैनएफ का ही सारा गेम होता है इसमें, दिख रहा है आपको। एफ स्कैनएफ में मैंने वही तीन चीज लिखी है, फाइल का पॉइंटर यानी कि एड्रेस, और तीनों वो चीज डी सी डी एस एस जिस सीक्वेंस में लिख के आए थे उसी सीक्वेंस में यहाँ पे पढ़ा जाएगा। पहले इंटीजर था, फिर फ्लोट था, फिर यहाँ स्ट्रिंग था। उसके बाद तीनों चीजों को मैंने ampersand R N, ampersand M और एम्परसेंट एन की जगह सिर्फ एन लिखा है, एम्परसेंट एन क्यों नहीं लगाया। स्ट्रिंग जब मैंने आपको सिखाई थी तो उसमें यह बात बताई थी कि एन क्योंकि एक कैरेक्टर का एरे होता है और एन जो नेम ऑफ एरे है वो खुद अपने आप में एक एड्रेस यानी कि पॉइंटर होता है, इसलिए उसके आगे कभी एम्परसेंट नहीं लगाया जाता। तो मैंने यहां भी नहीं लगाया है, ठीक है। और बाकी जो चीजें आर एन, एन और एम में आ जाएंगी वो मैं यहां पे इस प्रिंटफ के थ्रू आपको पढ़ के दिखा रहा हूं, ठीक है। यहां पे पढ़ के मतलब स्क्रीन पे लिख के दिखा रहा हूं, ठीक है। मैं चला के दिखाता हूं। ये तीनों चीजें जो मैंने अभी लिखी थी उस फाइल के अंदर जाके 12 रीता और 45.5, देखो आराम से दिखाई दे रहा है, यानी कि फाइल में मैंने कीबोर्ड से नहीं दिया इसको, इसने खुद लिया फाइल से और आपको पढ़ के दिखा दिया। मैंने जो दिया था वो पिछले प्रोग्राम में दिया था। इस तरह से हम कहते हैं कैसे एक रिकॉर्ड को लिखा जाता है। अब इसी वो कैसे एक रिकॉर्ड को पढ़ा जाता है। अब बात करनी अगर हो कि मल्टीपल रिकॉर्ड्स रिकॉर्ड्स को लिखा जाए और फिर उन्हीं को पढ़ा जाए, तो देखो एक से ज्यादा रिकॉर्ड लिखने हैं, कुछ नहीं, बस आपको क्या करना है, एक लूप लगाना है। मैंने देखो वैसी राइटिंग मोड में फाइल खोली है और डू एक लूप लगाया है और लूप के अंदर enter the name and roll number, name and marks मांगे और उनको जाके प्रिंट एफ प्रिंट एफ से लिख दिया और फिर पूछा कि क्या आप और चाहते हैं। अगर वो कहे यस तो C H equal to get C H, वो तो यस और नो, वाई प्रेस करेगा, इनपुट होगा सी एच में, और अगर वाई वाई से मैच कर गया तो क्या करेगा, सीधा डू पे पहुंचेगा और फिर आपसे दूसरा रिकॉर्ड मांगेगा। तो इसमें कोई नई बात नहीं रही, ये तो आपको जैसे कैरेक्टर लिखने थे बहुत सारे, ऐसे इंटीजर लिखने थे, अब इसमें बस रिकॉर्ड लिखने, बस लिखने के बाद उन्हें कैसे पढ़ना है उन्हें और सिखाते हैं। पहले इस प्रोग्राम को चला के दिखा देते हैं। तो देखो इसको मैंने एग्जीक्यूट किया, और मैंने लिखना शुरू किया रोल नंबर वन, नेम में ए लिख दिया और मार्क्स में मैंने फोर वन लिख दिया, मैंने थोड़ा सा आसान करने के लिए यस लिखा, और फिर उसने कहा रोल नंबर टू और नेम बी और मार्क्स टू लिख दिया और फिर ये यस किया थ्री सी और थ्री और फिर नो करते ही आउट। समझ में आया आपको? तो ये सारे रिकॉर्ड्स उसने लिख दिए। जब ये सारे लिख के आ गया, अब क्या करना है आपको, अब आपको पढ़ के दिखाना है। तो पढ़ने के लिए कुछ नहीं, फिर डू वाइल वही मैंने जो अभी आपको सिखा रखा है वो यहां पे अप्लाई करना है। देखो इसमें क्या होगा, रीडिंग मोड में फाइल को खोला जाएगा, खोलने के बाद एक पहला रिकॉर्ड यहां पे पढ़ लिया जाएगा, एफ स्कैनएफ जैसे मैं समझा चुका हूं, ठीक है। पढ़ने के बाद डू के अंदर जाओ और क्या करो, उसको स्क्रीन पे लिखो और फिर एफ स्कैनएफ के थ्रू फिर दूसरा रिकॉर्ड पढ़ो और चेक करो क्या वो एंड ऑफ फाइल तो नहीं है। अगर वो एंड ऑफ फाइल है तो एग्जिट हो जाओ, और अगर एंड ऑफ फाइल नहीं है तो फिर दोबारा से डू पे जाओ और फिर से नई नया, नया रिकॉर्ड लिखो जो सेकेंड आपने पढ़ा, और लिखने के बाद फिर से नया रिकॉर्ड पढ़ो, और यही चीज करते रहना है तब तक जब तक कि एंड ऑफ फाइल एनकाउंटर नहीं होता। प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं, आपके सामने स्क्रीन पे तीन रिकॉर्ड आ रहे हैं और मैंने अभी कितने रिकॉर्ड लिखे थे उस फाइल में, तीन ही रिकॉर्ड लिखे थे। तो ये था मेरा आज का वीडियो जिसमें मुझे आपको रिकॉर्ड्स कई सारे लिखने और पढ़ने बताने थे। अब मैं एक छोटा सा असाइनमेंट आपको दूं तो आप बना सकोगे। तो वो छोटा सा असाइनमेंट कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल सा प्रोग्राम। आप एक स्टूडेंट का रिकॉर्ड स्टोर कराओ और उसका ना एक चीज रोल नंबर, नेम और मार्क्स तो मैंने कराए। आप क्या करेंगे, रोल नंबर, नेम और मार्क्स इन फाइव सब्जेक्ट्स लें और उसके बाद क्या करें, उनको शो करें रीड करने के बाद में फाइल से, और शो करते टाइम पे थोड़ा सा प्रोग्राम को बढ़ाएं। वो क्या करें, उन मार्क्स को जोड़ें, पांचों सब्जेक्ट्स को जोड़ने के बाद फिर क्या करें, उनको टोटल करके फिर उनकी परसेंटेज निकाल के फिर उनकी डिवीजन बनाएं और डिवीजन बना के रिजल्ट को स्क्रीन पे एक अच्छे से फॉर्मेट में प्रिंट करें। आपको फॉर्मेटिंग भी मैंने अच्छे से सिखाई हुई है, मतलब आप एक स्क्रीन पे अच्छा सा फॉर्मेट दें, मुझे अच्छा लगेगा और आशा है आप ये जरूर बना पाएंगे। ये काम एक स्टूडेंट के बजाय मतलब मल्टीपल स्टूडेंट्स मान लेते हैं फाइव स्टूडेंट्स के लिए करिए, ठीक है, फाइव या टेन स्टूडेंट्स आपकी जैसी मर्जी हो, वो सारे के सारे शो करें। अब बात आएगी कि किसी एक पर्टिकुलर को दिखाना हो, वो कैसे दिखाएंगे, तो मैंने अभी आपको नहीं सिखाया है। इस प्रोग्राम को ऐसे सेव रखेंगे आप, मैं अगले वीडियो में आपको लेके आऊंगा दो फंक्शंस, एक एफ सीक और एक एफ टेल। एक सर्च करेगा, यानी कि जिस नंबर को मैं बाइट नंबर को दूंगा उस बाइट नंबर पे पहुंचेगा, और दूसरा टेल जो होगा वो क्या करेगा, वो उस जगह की एग्जैक्ट लोकेशन बताएगा। इन दोनों को यूज करते हुए आप एग्जैक्ट रिकॉर्ड पे कैसे पहुंचेंगे वो मैं अगले वीडियो में आपको सिखाऊंगा, ठीक है। आप कल तक के लिए wish you all the best.